नमश्कर दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से मारे यूटीब चनल के एक दम लेटेस्ट वीडियो में दोस्तों अगर आप भी रिलाइंस का जियो का इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं तो आप सभी के लिए बहुत ही बाड़ी खाबर है दरसल दोस्तों गर आप दूर दराज के लागों में रहते हैं और आपको इंटरनेट की समश्या है 5Z आपके फोन पर नहीं आ रहा है तो रिलाइंस जियों ने जियो इस पैस फाइवर लॉंच कर दिया है जिया दोस्तों यह एक ऐसी टेकनोलजी है जो कि आपको दूर दराज के लागों में हाई स्पीड इंटरनेट पहुंच आएगी दोस्तों जानते हैं क्या कुछ है इस टेकनोलजी के बारे में और कब से यह लॉंच होने वाली है या फिर इसको आप किस तरीके से अपने मोबाइल फॉन में इस्तेमाल कर सकते हैं आपको इस वीडियो में सारी जानकारी मिल जाएगी दरसल दोस्तों दिल्ली के प्रगती मेदान में चल रहा है इंडिया मोबाइल कांग्रेस दोजार तेविस इवेंट में शुक्रवार यानिकी 27 सक्टूबर को रिलाइंस जियो के चेर्मेन आकाश अमबानी ने जियो स्पेस फाइबर टेकनोलजी पेश की जियो की यह टेकनोलजी दूर दराज के इलाकों तक हाई स्पीड इंटरनेट पहुंचाएगी प्रकती मेदान में पहला स्टोल जियो इंफो कॉम का है आकाश अमबानी ने प्रदानमंत्री मोदी को जियो एर फाइबर स्पेस फाइबर समयत अन्य टेकनोलजी की जानकारी दी यहाँ जियो भारत डिवाइस को भी डिस्प्ले किया गया है दोस्तो इस फॉन को भी प्रदानमंत्री ने देखा जियो इस्पेस फाइबर एक सेटलाइट बेस्ट गीगा फाइबर टेकनोलजी है जो उन दुर्गम इलाकों में कनेक्ट करेगा जहाँ फाइबर केबल से ब्रोट बेंड कनेक्टिविटी पहुँचाना मुश्किल भरा काम है दोस्तो आपके जानकरिक बता दें जियो इस्पेस फाइबर सर्विस पूरे देश में बैहत किफायती कीमतों पर अवलेबल कराई जाएगी कमपनी के अनुसार भारत के चार सबसे दुरुस्त स्थानों को पहले ही जियो इस्पेस फाइबर से जोड़ा जा चुका है इन इलाकों में गीर, गुजरात, कॉरबाच, हत्यसगड, नबरंग, पुर ओडिसा और जोरहाट असम शामिल है दोस्तो यहाँ टेकनोलजी सेटलाइट रेसीवर डिस के जरिये इंटरनेट ट्रांस्मीट करने के लिए रेडियो वेवस का इस्तिमाल करती है जो एक मोडेम से जुड़ा होता है यहाँ टेकनोलजी एक जीबी प्रती सेकिंड तक की इंटरनेट स्पीड देने में शक्षम है जीओ फाइबर और जीओ एर फाइबर के बाद रेलाइंस जीओ के कनेक्टिविटी पॉर्ट्फोलियो की यहाँ तीसरी बड़ी टेकनोलजी है दोस्तों आपकी जानकारी के बता दें जीओ इस्पेस फाइबर से दूर दराज के इलागों में ब्रोडबेंड कनेक्टिविटी पहुचाने के लिए सेटेलाइट टेली कम्यूकेशन SES कमपनी के सेटेलाइट का इस्तेमाल किया जाएगा यानि कि जीओ इस्पेस फाइबर से अब कहीं भी और कभी भी विश्वसनिय मल्टी गीगाबिट कनेक्टिविटी मिल सकेगी चुनोती भरे इलागों में सेटेलाइट्स आधारित इंटरनेट सर्विस को पहुचाने के लिए जीओ इस्पेस फाइबर इनोवेटिव एवम एडवांस एंजी एसो टेकनलजी का इस्तेमाल करेगा दोस्तो आपकी जानकारी के लिए बता दें रिलाइंस जीओ इन्फोकॉम लिमिटेड के चेर में आकाशममानी ने कहा कि जीओ ने भारत में लाखो घरों और व्यवसायों को पहली बार ब्रोडबेंड इंटरनेट प्रोवाइड कराया है जीओ स्पेस फाइबर के साथ हम सभी तक अनकनेक्टिड लाखो लोगों को कवर करेंगे ओनलाइन सरकार, शिक्षा, स्वास्त और मनुझन से वाओं तक जीओ स्पेस फाइबर हर किसी को हर जगह कनेक्ट कर सकेगा दोस्तो SES के चीफ से स्ट्रेटजी ओफिसर जोन पॉल हैमिंग वे ने कहा कि जीओ के साथ मिलकर हम एक यूनिक सोलुक्षन के साथ भर सरकार की डिजिल इंडिया पायल का समर्थन करके समानित महसूस कर रहे हैं वैसे दोस्तो कमेंट करके बताएए किया आपके इलागे में जीओ का 5G नेटवर्क अच्छे तरीके से आता है या फिर आपके गाउं में आता है या नहीं अगर नहीं आता है तो यह टेकनलजी आपके लिए काफी खास होने वाली है वैसे दोस्तो अभी तक इस technology को पूरी तरह के से launch नहीं किया गया है और नहीं इसकी कीमतें और recharge plans सामने आये हैं लेकिन जल्दी इन सबकी जानकारी भी दे दी जाएगी दोस्तो इस तरही काम भी खबरों के आप मारी YouTube चनल को subscribe करके बेल आइकन दबा लीजिए यहाँ पर आपको तुमाम जानकारियां समय समय पर मिलती रहती है धन्यवाद वंदिमातरम जे हिन जे भारत